देखिए, हम लोग समझेंगे फिर से Subject Verb Agreement को एक नए लेवल पे। इस वाले वीडियो में हम लोग थोड़े एग्जांपल्स देखेंगे, लेकिन मैं उनमें आपको ऐसी टेक्निक बता दूंगा कि वो थोड़े से एग्जांपल्स की जगह अगर आपको हज़ारों मिलियन लिखे हुए तो भी आप सेंस निकाल के सेंटेंस सही कर सकते हो। एक ऐसी ट्रिक, एक ऐसा कॉन्सेप्ट, एक ऐसी अप्रोच में बताऊंगा जिससे आपका point of view clearly change हो जाएगा और एक न्यू वे में वर्क करेगा। तो हम अब यहाँ पे क्या चेक करेंगे, हम ये देखेंगे कि यह सब्जेक्ट हमने एक यहाँ पे ले लिया, फिर एक सब्जेक्ट ये ले लिया और बीच में डाल दिए एंड। तो यहाँ पर दो बातें होती हैं, हम ये देखते हैं कि वहाँ पे या तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आती है, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। जैसे कि स्लो एंड स्टीडी विन होगा कि विंस होगा द रेस। काफ़ी लोगों ने पूछा है, कमेंट में भी आया है, इंस्टाग्राम पे भी लोगों ने पूछा है। अच्छा, एक चीज़ और है कि चलो फेसबुक, इंस्टाग्राम या कहीं पे मुझसे पूछते हैं तो मुझे एक बात छोटी सी बताओ, आप अपनी जगह पर स्टूडेंट ना होकर के, स्टूडेंट ही मान लो, आप स्टूडेंट हो कि आप किसी इंसान को टाइपिंग के थ्रू कोई चीज़ क्लियर कर सकते हो कैसे भी दो तीन लाइनों में? नहीं, दो या तीन लाइंस में आप कभी किसी चीज़ को क्लियर नहीं कर सकते हो जब तक उसका एक एक्सप्लेनेशन ना हो। मेरी हर एक बात का एक एक्सप्लेनेशन होता है काफ़ी लंबा, वो उस एक्सप्लेनेशन को अगर मैं टाइपिंग करके भी समझाता हूँ तो जो फीलिंग मेरी है वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाएगी जो मैं समझाना चाहता हूँ, इसलिए मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ। अब ये सोचो कि डाउट फिर कैसे क्लियर होंगे, डाउट का वीडियो मिलेगा, उसके लिए परेशान नहीं होना है, और वो कैसे क्या पूछा जाएगा वो भी मैं बताऊँगा, तो परेशान नहीं होना है, जुड़े रहें, पढ़ते रहें। जब हम दो नाउन्स को एक साथ एंड से जोड़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि वहाँ पे या तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है या फिर प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आती है। ऐसा कैसे होता है? ऐसे होता है जब ये दोनों चीज़ें, जब ये दोनों चीज़ें ध्यान से सुनना, यही पॉइंट है, यही ट्रिक है, यही कॉन्सेप्ट है। जब दो चीज़ें एंड से जुड़ी हों और दोनों एक साथ वर्क कर सकती हों, या दोनों एक ही के पार्ट हों, या कोई एक ही चीज़ के हिस्से हों दोनों, या दोनों एक साथ काम कर सकते हैं, दोनों एक साथ मिल सकते हैं, अगर ऐसी बातें हो रही हैं तो ये अपने साथ में सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लाएंगे। फिर से सुनना, दो शब्द मिलकर के कोई एक इंसान के बारे में, कोई एक ऑब्जेक्ट के बारे में, कोई एक आइडिया के बारे में, ऑब्जेक्ट का मतलब कोई वस्तु वगैरह को रिप्रेजेंट अगर कर रहे हो तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी। मैंने दो शब्द एक साथ लिखे एंड से, दोनों कैसे करें एक साथ नहीं मिल सकते हैं, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, दोनों अलग-अलग रेट में बिकती हैं, दोनों का आ, कह सकते हैं जो केमिकल फार्मूला वो अलग-अलग है, यानी कि दो चीज़ें जुड़ी हों, दोनों चीज़ें अलग-अलग हों, हर कीमत पर, हर कीमत पे वो अलग-अलग ही रहती हों, तो वो जब अलग-अलग के सेंस में होती हैं तब वहाँ पे यूज़ करते हैं प्लूरल हेल्पिंग वर्ब। यही कॉन्सेप्ट था, यही ट्रिक थी। अब इसको अप्लाई करके देख लेते हैं एक बार। हम कहते हैं स्लो एंड स्टेडी विन या विंस द रेस। तो अभी तक हमने ये सीखा है कि सब्जेक्ट की जगह पर तो नाउन आता है या प्रोनाउन आ रहा था। स्लो और स्टेडी ये तो एडजेक्टिव्स हैं, ये तो सेंटेंस ही गलत है।
आप लोग इसको तो जानते हो कि सर विंस आएगा, मैं जानता हूँ आपको आंसर मालूम है, लेकिन मेरे क्वेश्चन का आंसर ये भी तो दो कि स्लो एडजेक्टिव है और स्टेडी एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव डायरेक्ट सब्जेक्ट काम नहीं कर सकती हैं, और अगर मुझे उन्हें सब्जेक्ट बनाना है तो उनके आगे द लगाते हैं, और द लगाएं तो वो प्लूरल हो जाते हैं, द पुअर द रिच, याद आ रहा है? तो ओवरऑल इस हिसाब से तो ये सेंटेंस ही गलत है। सेंटेंस गलत नहीं है, ये दोनों के दोनों वर्ड मिल करके एक इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कैसे? मैं आपको ये बात एक एग्जांपल समझाता हूँ। गाँव में क्या होता है कि जो ककड़ी होती है, जानते हो कुकुम्बर, वो बहुत ही जल्दी बड़ी होती है। तो मैंने तो देखा नहीं, लोग कहते हैं गांव के कि जैसे कि लौकी है, कुकुम्बर है, तो ये रातों रात बड़ी हो जाती हैं और इतनी जल्दी बड़ी होती हैं कि ये जल्दी टूट भी जाती हैं। तो जो चीज़ जितनी ज़्यादा बड़ी जल्दी बड़ी होती है वो उतनी जल्दी टूट जाती है, ये तोड़ दी जाती है। तो अगर ग्रो अप होना है तो एक साथ कोई किसी का पैसा हड़प के बड़े मत हो, खुद मेहनत करके हो तो लंबे समय तक वो पैसा टिकता है। किसी दूसरे का आपने हड़प लिया ना तो ले तो लिया आपने, लेकिन उसको खर्च कैसे करना, उससे क्या आगे करना, वो आपको पास कोई आइडिया नहीं होगा। लेकिन संघर्ष के दौरान ये सारे विचार आ जाते हैं। अब इस बात को समझो। तो हुआ क्या कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक इंसान था तो उसको मिल गया बहुत सारा पैसा। मैंने कहा उसको तो पैसा मिल गया, अब देखो वो कैसी बर्बादी करेगा, क्योंकि उसके पास अकल तो है नहीं, ना समझ है कि कैसे पैसा खर्च किया जाए, और आना अब तो मेहनत से तो पैसा आया नहीं। और एक इंसान जो बहुत सालों से मेहनत कर रहा था तो उस पर पैसा आ गया है। तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ और हम दोनों दोनों लोगों को जानते हैं। जिन दो लोगों के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उन दोनों लोगों को आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ। हम लोग बीच में कोई डिस्कशन कभी हो तो मैंने कहा कि slow and steady wins the race, जो धीरे और संयमित रूप से काम करता है ना वही अच्छा, वही जीतता है, वही आगे बढ़ता है। तो मैंने क्या किया कि मैंने किसी इंसान के गुणों के बारे में, मैंने किसी इंसान के गुणों के बारे में बताया, ना कि उस इंसान के बारे में। ध्यान सुनना, मैंने कहा जो धीरे धीरे चलता है ना जीवन में और जो स्थिर रहता है वही आगे बढ़ता है। तो धीरे धीरे चलना और स्थिर रहना, ये दोनों के दोनों हिंदी में एडजेक्टिव्स हैं। तो मैं किसी इंसान के गुणों को लेकर के और उसका रेफरेंस देता हूँ उस आइडियल, उस अच्छे इंसान के बारे में। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे ये बताओ, मैं ये कह रहा हूँ कि जो इंसान धीमा होता है क्या वो जीत सकता है कभी? नहीं। जो इंसान स्थिर है वो क्या जीत सकता है? नहीं। जो धीरे भी है, जो स्थिर भी है और जो स्लो भी है, जो सही भी है, वो आदमी आराम से धीरे चलता भी और बढ़ता चला जाता है। इट मीन्स ये दोनों के दोनों शब्द किसी एक ही इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिसके अंदर ये दोनों क्वालिटी होंगी वही इंसान ज़िंदगी में जीत जिएगा या जीत पाएगा। क्लियर हो रहा है? तो यहाँ पे जो एडजेक्टिव्स हैं वो किसी एक इंसान का रेफरेंस दे रही हैं और एक ही इंसान का रेफरेंस दे रही हैं। तो इन दोनों एडजेक्टिव्स का मतलब कोई एक इंसान है जिस इंसान इंसान का हमने नाम नहीं लिखा है। सेंटेंस यहाँ तक ठीक है, स्लो एंड स्टेडी, समझ में आ गया? ये एडजेक्टिव्स हैं किसी एक इंसान को रिप्रेजेंट कर रही हैं, इसलिए सेंटेंस मेरा करेक्ट है।
उस इंसान के बारे में सभी लोग जानते हैं, ये प्रोवर्ब टाइप में मान सकते हो, इसलिए भी सेंटेंस मेरे ठीक है। और ये दोनों के दोनों एक ही इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हमारी सिंगुलर वर्ब आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। बात आई समझ में? चलिए, नहीं आई तो दो तीन बार देखना वीडियो और ख़ुद दस पंद्रह बार बैठ कर के सोचना जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये बात एक्सपीरियंस वाली है, तभी समझ में आएगी। फायर एंड वाटर डोंट या डज नॉट एग्री। पानी और आग एक दूसरे से हमेशा अलग अलग होते हैं। तो क्या पानी में आग रह सकती है? नहीं, न तो पानी में आग रह सकती, ना ही आग पानी में रह सकती है। किसी भी कंडीशन कोई एक दूसरे से वो अलग अलग ही रहेंगे, कुछ भी हो जाए। आग में पानी डालोगे तो बुझ जाएगा, और आग ली मैंने पानी डाल दी तो भी बुझ जाएगी। ओवरऑल दोनों एक साथ नहीं रह सकते हैं, दोनों अलग अलग हैं, डिफरेंट हैं। तो मेरी यहाँ पर डोंट होगा, डज नॉट नहीं होगा। ट्रिक क्लियर होगी मेरी। गोल्ड एंड सिल्वर इज या आर मेटल्स। अब कहो सर दोनों तो दोनों मेटल ही हैं, ये तो बात सही है। अब आ जाओ, क्या मैं जैसे मान चलो कि मार्केट में चालीस हज़ार रुपये का दस ग्राम सोना मिलता है, अगर मैं चालीस हज़ार रुपये की अगर मैं चांदी खरीदना चाहूँ सिल्वर, तो क्या मुझे दस ग्राम ही मिलेगी? नहीं, वो तो मुझे हो सकता है कि आधा किलो से ज़्यादा मिल जाए, सात सौ ग्राम मिल जाए। तो ओवरऑल दोनों के वजन में डिफरेंस है, दोनों के रेट में डिफरेंस है, दोनों के साइज में डिफरेंस है, तो हर चीज़ डिफरेंस है। उसका केमिकल फॉर्मूला भी अलग है, उसका जो जो आपका पीरियोडिक टेबल होती है, जो आवर्त सारणी होती है पीरियोडिक टेबल, उसमें भी उसका फॉर्मूला अलग है। तो ओवरऑल दोनों चीज़ें अलग अलग हैं, भले दोनों मेटल हैं लेकिन दोनों चीज़ें अलग अलग हैं। तो अगर मैं कहूँ कि आप आए मेरे पास, आपने कहा कि मुझे सौ ग्राम सोने का एक नेकलेस चाहिए, तो मैं आपको चांदी का दे देता हूँ, क्या आप सोने के रेट के सोने का जो रेट है उसी रेट में चांदी का मुझे आप दे दोगे पैसा? नहीं, चांदी पैसा आप दोगे ही नहीं। आप कहोगे हमें तो सोना चाहिए ना, सोने वाला पैसा दूंगा ना। बात है इसमें दोनों के रेट अलग अलग है ना, तो चांदी मैं आप सोने के बदले आपको चांदी दूं और सोने के रेट लूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो दोनों चीज़ें अलग अलग हैं, इसलिए यहाँ पर आएगा आर। ठीक है। राइस एंड करी इज़ या आर माई फेवरेट डिश. ये कॉमन सेंस की बात है कि राइस और करी दोनों का फॉर्मूला अलग है, दोनों की चीज़ें अलग अलग हैं। दुकानदार पे जाओगे तो रेट भी अलग अलग होंगे, लेकिन दोनों को एक साथ रख सकते हैं, दोनों एक साथ रखते भी हैं, दोनों को एक साथ खाते भी हैं, दोनों एक साथ खाते भी हैं। इस हिसाब से ये दोनों चीज़ें एक ही हैं, एक ही ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट कर रही हैं, भोजन है ये दोनों दोनों मिलकर के फूड। तो यहाँ पर आएगा मेरा इज़, आर नहीं आएगा।
अब कुछ लोग कहें सर कि ऐसे तो गोल्ड और राइस का भी फॉर्मूला अलग अलग था, क्या मुझे आप ये बताओ कि दोनों को मिलाकर के आप आभूषण बनवाते हो ज्वेलरी? नहीं, सोने का आप अलग चीज़ बनवाते हो, चांदी का अलग बनवाते हो। ये बात एक अलग है कि कोई भी चीज़ जो नेकलेस है, जो रिंग है, उसमें तांबा, कॉपर और आपका सिल्वर मिक्स होता है, क्योंकि वो मुड़े ना, क्योंकि सोना जो है बहुत ही लाइट, मतलब ऐसा होता है, क्या कह सकते हैं, लूज टाइप का होता है, फिर कह सकते हैं बहुत ही जल्दी मुड़ जाता है, तो उसको टाइटनेस करने के लिए वहाँ पे उसमें अदर मटेरियल अदर मटेरियल डालना पड़ता है, अदर मेटल्स में ऐड करने पड़ते हैं। क्लियर? तो उसके एक तरीका होता है प्रोसेस चीज़ों को बनने का, ऐसे ही नहीं होता सब कुछ, प्योर नहीं होता सोना कभी भी, एट्टी सेवेंटी परसेंट पे ही मिलता है। Bread and butter is my are my favourite breakfast. एक तो बहुत बड़ी समस्या ये है कि मैं हमेशा सही पढ़ देता हूँ, खैर कोई दिक्कत नहीं। ब्रेड और बटर दोनों चीज़ें अलग अलग हैं, दोनों का फॉर्मूला अलग है, दोनों के रेट अलग हैं, लेकिन क्या हम दोनों अलग अलग खाते हैं कि एक साथ खाते हैं? कॉमन सेंस के दोनों चीज़ एक साथ ही हम लोग खाते हैं, तो एक ऑब्जेक्ट को ये रेफर कर रही हैं, तो यहाँ पर आर नहीं इज़ आएगा। अब सही पढ़ देता हूँ तो हैबिट हो गई पढ़ने की। हॉर्स एंड कैरेज इज़ या आर स्टैंडिंग here. Horse और कैरेज यानी गाड़ी, तो जो घोड़ा गाड़ी होती है ना, तो उसमें जो गाड़ी और घोड़ा दोनों एक ही चीज़ होती है, वहाँ पर दोनों मिलकर के गाड़ी का काम करते हैं। तो यहाँ पर आपका आर ना करके इज़ आएगा, क्योंकि दोनों दोनों एक ही चीज़ का काम करते हैं वहाँ पर। अब घोड़ा और गाड़ी अलग अलग नहीं है, भले ही मैं कहता हूँ जैसे बैलगाड़ी है तो बैलगाड़ी में बैल अलग होता है, गाड़ी अलग होती है, लेकिन दोनों अलग अलग थोड़ी चलते हैं, दोनों मिलकर के एक साथ चलते हैं। बात आई समझ में? ऐसे यहाँ पे इज़ आएगा। ये मेरी एडजेक्टिव है। क्यों एडजेक्टिव है? Verb एडवांस में और प्रपोजिशन में पढ़ चुके हैं डिटेल में, और शायद एडवर्ब में भी पढ़ चुके हैं। ये आपकी एडवर्ब है। स्क्रीमिंग एंड शाउटिंग, चीखना और चिल्लाना। जब हम चीखते हैं तो चिल्लाते भी हैं, दोनों काम एक ही साथ होते हैं, तो यहाँ पे मेरा आएगा इज़। ठीक है। क्राउन एंड ग्लोरी, हैज़ या हैव, इट्स या देयर राइट्स, मतलब जो आदमी राजा होता है या जो आदमी, ग्लोरी का मतलब क्या होता है, ये जिस पर पैसा हो, जिस पर शान शौकत होती है, यानी कि जिस पर पैसा होता है वो राजा भी होता है उस जगह का। कॉमन सेंस का है, विधायक हो, मंत्री हो, तो मंत्री एक क्राउन है ना, मुकुट है उनका। ये पहले टाइम पे मुकुट होता था कि रानी एलिजाबेथ फर्स्ट, सेकंड, चार्ल्स ऐसे करके होते थे, अभी भी एक इंग्लैंड में है, तो वो मुकुट लगा के रखते हैं। लेकिन बाकी देशों में क्या है, ये मंत्री हमारे मिनिस्टर हैं, तो मिनिस्टर एक क्राउन है उनका, और ग्लोरी उनके पास तो होती वही। जो मंत्री है वो तो अपने आप में बहुत बड़ा आदमी बन गया, उसको तो कुछ फिर दिखाई नहीं देता है, एक ये भी समस्या है। तो ओवरऑल ये दोनों दोनों एक ही इंसान को रिप्रेजेंट करते हैं। जिसके पास पैसा है उस पास ग्लोरी ग्लोरी है, और जिस पास ग्लोरी है उस पर पैसा तो ज़रूर होगा ही होगा। दोनों लोग, दोनों शब्द एक ही इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हैज़ आएगा, और यहाँ पे ये दोनों के दोनों किसी इंसान का नाम तो यहाँ पे लिया नहीं है, यहाँ पे तो एक राइट के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पे इट्स राइट्स होगा यहाँ पर, ठीक है। खुद के इसके राइट्स होते हैं, हैव नहीं होगा और देयर नहीं होगा। Rise and fall is a are a part या पार्ट्स ऑफ लाइफ, उतार चढ़ाव जीवन के हिस्से हैं। तो देखो अगर कोई चीज़ ऊपर जा रही है तो नीचे तो अलग है, ये ऊपर हिस्सा एक अलग होता है, नीचे का हिस्सा अलग होता है। उतार चढ़ाव कैसा समझ लो कि अमीरी और गरीबी, सुख या दुख जीवन में आता जाता है, ये इसका भाग है। तो जब हम सुखी होते हैं तब दुख नहीं होता है, और जब हम दुखी होते हैं तब सुख नहीं होता है। इसका मतलब दोनों दोनों अलग हैं, बिल्कुल डिफरेंट, दोनों में कोई कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। अगर ये सुख चल रहा है तो जैसे दुख आएगा तो सुख पीछे चला जाएगा। इसका मतलब ये साथ में एक साथ मर्ज होकर के नहीं रह सकते हैं, दोनों अलग हैं। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा आर, फिर यहाँ पर ये पार्ट हट करके पार्ट्स ऑफ लाइफ हो जाएगा, प्लूरल। एक और समझ लो, जिसमें कहता हूँ कि ऑयल एंड वाटर ले लो, ऑयल एंड वाटर, अब इज आएगा कि आर आएगा बताओ। आप कहोगे सर दोनों चीज़ लिक्विड हैं, दोनों चीज़ लिक्विड हैं, लेकिन अगर मैं पानी में ऑयल डाल दूं तो दोनों मिक्स हो जाएंगे क्या? नहीं होंगे। ऑयल अलग दिखाई देगा, वाटर अलग दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपका आर आएगा। हमें बस यही चेक करना, दोनों चीज़ अलग अलग काम करती हैं कि एक साथ काम करती हैं, इससे हमें क्लियर चीज़ें हो जाएंगी।